Hi guys, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे डेन नेटवर्क एंड इन्फोसिस के क्वार्टर फोर्थ के रिजल्ट्स के बारे में, किस तरीके से इनके जो है रिजल्ट्स आते हुए दिखे हैं और आगे आपको किस तरीके का बिहेवियर जो है स्टॉक्स पे देखने को मिल सकता है। तो पहले बात करेंगे डेन नेटवर्क की। तो डेन नेटवर्क के रिजल्ट जिस तरीके से आए हैं, हालांकि एक अच्छे खासे रिजल्ट्स जो है इसके आते हुए दिखे हैं इस बार, और लेकिन उस तरीके का मोमेंटम एक्चुअली स्टॉक्स के अंदर जो है देखने को नहीं मिल रहा हालांकि। लेकिन एक बार पहले रिजल्ट देखते हैं कैसे रिजल्ट हैं। यहाँ पे बेसिकली देखा जाए तो इनकम में जरूर जो है गिरावट देखने को मिली है। 2021 में जो इनकम थी इनके FY21 में जो इनकम थी, तो इनकी करीब करीब जो इनकम थी वो थी करीब 1498 करोड़ के आसपास की। तो 1498 करोड़ की जो इनकम थी इनकी, वो अब जो रह गई है वो करीब 1346 करोड़ के आसपास जो है इनकम इनकी रह गई है। तो यहाँ पे इनकम में तो अच्छी खासी जो है गिरावट देखने को मिल रही है। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर के हिसाब से भी एक बार देखने की कोशिश करेंगे तो ये वाला क्वार्टर हालांकि प्रीवियस क्वार्टर से तो ठीक गया है, इनकम जो है बढ़ी है, लेकिन पिछले साल इसी क्वार्टर में जो है इनकम काफी अच्छी थी, 355 करोड़ के आसपास की इनकम थी, जो अब जो है 329 करोड़ के आसपास की रह गई है। तो इनकम की अगर बात करें तो इनकम में जरूर जो है एक डाउनफॉल देखने को मिला है। लेकिन अब बात करें प्रॉफिटेबिलिटी की, कि प्रॉफिट कैसा है, तो यहाँ पे प्रॉफिट की अगर बात करेंगे तो प्रॉफिट जरूर जो है अच्छा खासा रहता हुआ दिखा है इस कंपनी का। और जो प्रॉफिट जो आया है FY21 के अंदर जो प्रॉफिट था इनका था जो है करीब 189 CR के आसपास, और इस बार जो प्रॉफिट हुआ है वो हुआ है 171 करोड़ का। मतलब प्रॉफिट में भी डाउनफॉल है, लेकिन इतना प्रॉफिट में डाउनफॉल नहीं है। एक हालांकि ठीक ठाक डाउनफॉल है 10-15% का, लेकिन कोई ज़्यादा खास डाउनफॉल जो है देखने को नहीं मिल रहा है। मतलब अभी भी देखेंगे तो ये लॉस मेकिंग कंपनी थी, अभी भी देखेंगे तो प्रॉफिट बना के दे रही है। अब यहाँ पे सबसे ज्यादा ये प्रॉफिट निकल के क्यों आता हुआ दिखा है, तो उसका सबसे बड़ा जो रीजन जो दिख रहा है, जहाँ पे सबसे ज्यादा जो है कटौती हुई है एक्सपेंसेस में, वो है डेप्रीसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन वाले एरिया में। यहाँ देख रहे हैं आप डेप्रीसिएशन अमोर्टाइजेशन 148 करोड़ का जस्ट ओनली एक्सपेंस हुआ है, और पिछले साल यही एक्सपेंस करीब करीब 250 करोड़ के आसपास का था। तो यहाँ पे जो है सबसे अच्छी खासी जो है कटौती करी गई है। कुछ अदर एक्सपेंसेस में भी जो है कटौती करी गई है, एंड साथ के साथ कुछ एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस में भी जो है इनको फायदा मिलता हुआ दिखा है। तो यहाँ से कहीं ना कहीं जो है वो अमाउंट जो बचता हुआ दिखा है वो कहीं ना कहीं जो यहाँ पे जो है प्रॉफिट पोस्ट करते हुए जो है ये दिखे हैं। अब बात कर लें प्रॉफिटेबिलिटी इस क्वार्टर में कैसी रही है, तो इस क्वार्टर में जो है जबरदस्त प्रॉफिटेबिलिटी इनकी रही है। और इस प्रॉफिटेबिलिटी के रहने के पीछे जो रीजन जो देखने को जो मिल रहा है, बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं डेप्रीसिएशन अमोर्टाइजेशन में जो है इनको इस बार भी जो है फायदा होता हुआ दिख रहा है।
और साथ के साथ अगर बात करें जिस तरीके से इस कंपनी का जो प्रॉफिट इस बार जो आया करीब 48 करोड़ के आसपास का, प्रीवियस क्वार्टर के अंदर देखेंगे करीब 43 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था और पिछली साल अगर देखेंगे तो 33 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था। तो वहां से कहीं ना कहीं प्रॉफिट इस बार सही आता हुआ दिखा है। मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं जो कॉस्ट कटिंग होनी चाहिए, जो कॉस्ट ऑप्टिमाइजेशन जो होना चाहिए, खासकर उस जो है काम की तरफ जो है कंपनी कहीं ना कहीं देख रही है, उन जो पिन पॉइंट्स जो थे उनकी तरफ जो है कंपनी कहीं ना कहीं जो है देख रही है। और ये आने वाले टाइम में पॉसिबिलिटी है कि ये कंपनी जो है एक अच्छा खासा प्रॉफिट मेकिंग कंपनी जो है बन के निकलती हुई दिखे आने वाले टाइम में। अगर ऐसा कुछ होता है तो आप स्टॉक में बहुत अच्छी खासी तेजी देख सकते हैं इसके में। तो अच्छी खासी जो है इस बार परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है। और हालांकि डाउनफॉल जरूर है, देख सकते हैं आप ईपीएस भी करीब पहले जो थी 4.15 की थी, अब 3.69 की रह गई है। लेकिन तब भी कुल मिला के अगर देखा जाए तब भी एक ठीक ठाक जो है इनकी इनकम और प्रॉफिटेबिलिटी जो है देखने को मिल रही है। पिछले साल के मुकाबले इस बार कम है, लेकिन तब भी देखेंगे तो होपफुली जो है प्रॉफिट में जरूर है। XYZ कुछ भी है, प्रॉफिट जरूर जो है कंपनी ने पोस्ट किया है और शानदार प्रॉफिट पोस्ट किया है। पिछले कुछ सालों की अगर बात करेंगे उनके अगर मिला के अगर बात करी जाए तो एक अच्छा खासा इस बार का रिजल्ट रहता हुआ दिखा है। अब बात कर लेते हैं चार्ट पैटर्न की। चार्ट पैटर्न बेसिकली क्यों ऐसा बना हुआ है, जब इतना अच्छा खासा जो प्रॉफिट आ रहा है, 2021 में भी जो प्रॉफिट दिया, 2022 में भी जो है कंपनी प्रॉफिट दे रही है, लेकिन यहाँ पे चार्ट में ना कहीं कोई तेजी का माहौल नहीं है। यहाँ पे कहीं भी कोई चार्ट में ऐसी कोई भी स्पेसिफिक एक थीम देखने को नहीं मिल रही है। बेसिकली और प्रॉफिट वाले जो पॉजिटिव जो थीम है वो देखने को बिल्कुल नहीं मिल रही है। 2021 की अगर बात करें, आप देख सकते हैं 72 रुपए के आसपास जो है इसका हाई था और इसका जो लो बना है वो बना है करीब 38 रुपए के आसपास का। बेसिकली मेरे हिसाब से फंडामेंटल्स ठीक है। फंडामेंटल्स को अगर देख के अगर आप स्टॉक को अगर लेना चाहेंगे, पॉसिबिलिटी है कि कहीं ना कहीं अभी भी देखे, जैसे मान के चलो अगर इनके जो फंडामेंटल्स जो आए हैं बेसिकली जिस तरीके से इनकी अर्निंग्स जो आई है उस तरीके से कहीं ना कहीं चार्ट में वो बिहेवियर देखने को नहीं मिल रहा बेसिकली। मतलब इसमें एक इन्वेस्ट नहीं आ रहा है, मतलब इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे हैं जो है, जो बड़े बड़े खिलाड़ी हैं मुझे लग रहा है वो कहीं ना कहीं इसमें अभी इन्वेस्टमेंट उस तरीके का नहीं देखने को मिल रहा है। चार्ट में मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक मूवमेंट आने लगे पहले, तब कहीं जाके इसमें पैसा लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा बेसिकली, क्योंकि थोड़ा देखना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके की परफॉर्मेंस है उस तरीके का चार्ट में परफॉर्मेंस नहीं है। तो यहाँ पे हो सकता है कुछ ना कुछ गड़बड़ हो, या आने वाले टाइम में मार्केट कुछ और जो है सोच के चल रही है कि आने वाले टाइम में जो है जिस तरीके की अर्निंग्स आ रही हैं वो अर्निंग सस्टेन ना हो पाए, इसलिए जो है चार्ट नहीं बढ़ रहा है, कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे अगर किसी को अगर लेना है इसमें ट्रेड, तो मेरे हिसाब से जो है कि यहाँ पे एक सपोर्ट लेवल जो 38 का निकल के आया है, क्योंकि अर्निंग्स तो ठीक है, यहाँ से ज़्यादा गिरावट तो मुझे नहीं लगता कि इसमें जो है आनी चाहिए। तो उस तरीके से जो है ट्रेड बिल्कुल जो है लिया जा सकता है। और यहाँ पे जो है 38 का एक स्टॉप लॉस रख के बिल्कुल जो है इसमें एक ट्रेड तो बनता है। जिस तरीके की अर्निंग्स है उस तरीके उसको देखते हुए कहीं ना कहीं जो है ट्रेड बिल्कुल इसमें जो है इनिशिएट किया जा सकता है। यहाँ पे अगर बात करते हैं नेक्स्ट स्टॉक जो है इन्फोसिस, तो इन्फोसिस ने इस बार जो है 16 रुपए का जो है डिविडेंड भी जो है दिया है। एंड साथ के साथ एक बार देखते हैं इनके जो रिजल्ट कैसे आते हुए दिखे हैं इस बार। हालांकि रिजल्ट शानदार जो है इनके रिजल्ट इस बार आते हुए दिख रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और FY21 के अकॉर्डिंगली अगर देखा जाए तो ये वाला जो है FY22 उससे ज़्यादा बेहतर ही गया है। और यहाँ पे अगर बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर के हिसाब से तो ये वाला क्वार्टर प्रीवियस क्वार्टर से अच्छा ही गया है रिजल्ट के हिसाब से भी, अगर इनकम के हिसाब से अगर देखा जाए, और प्रीवियस ईयर के इस क्वार्टर से भी जो है अच्छा गया है। तो प्रीवियस ईयर के क्वार्टर में भी देखेंगे वहां से भी इनकम जो है जबरदस्त बढ़ती हुई दिख रही है। साथ के साथ अगर देखेंगे प्रॉफिट में कहीं ना कहीं जरूर जो है डाउनफॉल है, तो प्रीवियस क्वार्टर में अच्छा खासा जो है प्रॉफिट था वहां से कहीं ना कहीं जो है डाउनफॉल इस बार देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे अगर बात करें लेकिन प्रीवियस ईयर के क्वार्टर से तो देखेंगे तो शानदार जो है प्रॉफिट है। तो यहाँ पे अगर बात कर लें FY21 की जो इनकी जो प्रॉफिटेबिलिटी जो आई थी 19,423 करोड़ की, और जो अब हुई है 22,146 करोड़, करीब करीब 15-17% के आसपास का प्रॉफिट में जो है उछाल है। और अच्छा खासा जो है उछाल मैं तो कहूँगा जो है देखने को मिल रहा है। जिस तरीके की ये जो है लार्ज कैप कंपनी है और 15-17% की जो है ग्रोथ मेरे हिसाब से जो है अच्छी है, इसमें जो है बिल्कुल बने रहना चाहिए। EPS में भी देख सकते हैं सुधार हुआ है, 45 के आसपास की EPS जो है 52 के आसपास की जो है हो चुकी है। बिल्कुल जो है इस स्टॉक को पकड़ा जा सकता है, रखा जा सकता है स्टॉक को। और आगे जिस तरीके से IT sector के अंदर एक अच्छा खासा जो है एक काम जो आने वाले टाइम में जो है इनको मिलता हुआ दिखेगा 5G को लेते हुए, तो वो कहीं ना कहीं इन स्टॉक्स के अंदर और भी आने वाले टाइम में तेजी भरते हुए दिखेगी वो थीम। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक जरूर करिए। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। और अगर आप हमारे साथ में मेंबरशिप प्रोग्राम से कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप हमें CREATING WEALTH प्रीमियम पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, हमारा टेलीग्राम चैनल है। तो यहाँ पे अगर बात करें इसके चार्ट पैटर्न की, इन्फोसिस के चार्ट पैटर्न बहुत ही शानदार है और कंसोलिडेशन फेज में जो है इस समय पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे कंसोलिडेशन के फेज में जो है स्टॉक इस समय पे घूम रहा है। अभी देख सकते हैं आप अपने बुलिश ट्रेंड के अंदर है स्टॉक, देख सकते हैं। हालांकि बस इतना जरूर है कि ऊपर 1900 रुपए और नीचे जो है इसका करीब 1650 रुपए, 1650 से 1900 के बीच में जो है घूम रहा है। जब तक ये ब्रेक नहीं होगा इसका ये जो रेजिस्टेंस है 1915 की, जब तक ये ऊपर जो है निकलता हुआ नहीं दिखेगा, और अगर ये रेजिस्टेंस ब्रेक होती है तो सीधे 2200 रुपए तक के Target जो है इसके निकलते हुए दिखेंगे। पॉसिबिलिटी है बहुत जल्दी जो है ये स्टॉक जल्दी ही जो है ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे चार्ट बहुत ही अच्छा खासा बन रहा है, कंसोलिडेशन एक ही जगह पे होती हुई दिख रही है। बहुत जल्दी आने वाले टाइम में हो सकता है कि ये स्टॉक जो है आपको 2000 रुपए के ऊपर के दर्शन कराता हुआ दिखे। तो दोनों स्टॉक्स के बारे में एक बार जानकारी कर लेते हैं कि बाई, सेल या होल्ड की क्या प्रायोरिटी होनी चाहिए। डेन नेटवर्क में मेरे हिसाब से जो है बाई बिल्कुल किया जा सकता है और होल्ड भी किया जा सकता है। सेल करने की तो मेरे हिसाब से अभी गुंजाइश खत्म है, जिस तरीके की अर्निंग्स आ रही हैं मुझे लगता है स्टॉक जो है तेजी पकड़ता हुआ दिख सकता है। अगर नहीं पकड़ता है तेजी तो जो है फिर आप वहां से निकल भी सकते हैं, सेल भी कर सकते हैं। इन्फोसिस की अगर बात करें, बिल्कुल जो है इसको होल्ड किया जा सकता है, बिल्कुल जो है इसको बाई भी किया जा सकता है इन लेवल्स पे। सेल करने की तो जरूरत है नहीं, क्योंकि आगे IT sector में जो है एक अच्छा खासा जो है मूवमेंट और भी बनता हुआ दिखना चाहिए। उसको देखते हुए अपना भी एनालिसिस एक बार जरूर कर लें, उसके बाद ही स्टॉक्स को बाई, सेल या होल्ड करें। और अगर स्टॉक्स से रिलेटेड कोई अगर और भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video.